आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है सिद्धांत अग्निहोत्री, StudyIQ पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, अगर हम बात करते हैं रिसर्च की, स्पेशली हमको ये पता लगाना होता है क्या से 2500 साल पहले क्या हुआ, 2.5 लाख साल पहले क्या हुआ, तो हम हड्डियों से पता लगाते हैं, जो भी फॉसिल्स हमको मिल रहे हैं उससे पता लगाते हैं, स्टोन से पता लगाते हैं, डेटिंग टेक्निक्स होती हैं। तो ice age का एक राइनो मिला है siberia में and it is well preserved. इसके टिश्यूज अभी तक इंटैक्ट हैं। रिसर्चर्स के लिए खजाना है, हम कितना कुछ पता लगा सकते हैं। तो हम इस न्यूज की बात करेंगे। यूपीएससी के स्मार्ट कोर्सेज आते हैं और अब हमने टेस्ट सीरीज भी लॉन्च कर दी, आप जरूर अवेल करें। देखिए, मैं अपडेट्स डालने वाला हूं क्योंकि मैं ट्रैवल करने वाला हूं। अगर आप मुझसे 1-to-1 interaction करना चाहते हैं तो आप मुझे इंस्टा पे फॉलो करिए। ये आप देख सकते हैं, ये है वो ice age का राइनो। कैरकैस क्या होता है? Dead body of an animal, एक जानवर का शव। तो ये मिला है, खुदाई होती रहती है और इस तरीके का कुछ मिलता है तो रिसर्चर्स के लिए तो खजाना है। अब क्योंकि ये siberia, भैया रशिया में तो सालों साल ठंडक पड़ती है और siberia में तो एक्सट्रीम कोल्ड है, तो अभी जब बर्फबारी थोड़ी कम होगी, मतलब जब थोड़ा सा वेदर सही होगा, तब इसको भेजा जाएगा कहां? रिसर्च के लिए, और तब बहुत कुछ पता चलने वाला है। ये आप देख सकते हैं, it is a rhino. तो well preserved ice age woolly rhino मिला है, जिसके इंटरनल ऑर्गन्स जो है वो अभी तक सही है। सही मतलब काम नहीं कर रहे हैं, मतलब उस पर प्रॉपर रिसर्च हो सकती है। वैसे तो आपको बता दूं, देखिए siberia में बहुत ठंड पड़ती है, तो जब इतनी ठंड पड़ रही है वहां पे, आपको पता है कि खाना खराब ना हो तो हम उसको फ्रिज में रख देते हैं, है कि नहीं? तो आप यहां पे वही समझ सकते हैं, टेम्परेचर जो है ना उसको डिसइंटीग्रेट या डिग्रेड होने नहीं देता। तो इसीलिए इसके जो इंटरनल ऑर्गन्स हैं स्टिल इंटैक्ट, और कहां पे? Permafrost in Russia extreme north, वहां पे मिला है। वेंसडे को रशियन मीडिया ने यह रिपोर्ट किया था कि carcass was revealed by melting permafrost in Yakutia. देखो, जब बर्फ पिघली, मतलब जब हमने पिघलाया तब हमको यह मिला, ये शव मिला। और जब हमने इस पे थोड़ी रिसर्च की, साइंटिस्ट ने ये देखा, तब ये पता चला ये तो ice age का है। तो जैसे ही आर्कटिक रीजन में, आर्कटिक के बारे में अभी मैंने लेक्चर लिया था कि वहां पे भी कोविड-19 पहुंच गया है, तो आर्कटिक रीजन में जैसे ही बर्फ मतलब सही होगा, मौसम सही होगा, तुरंत इसको डिलीवर किया जाएगा लैब में, ताकि स्टडी कंडक्ट करवाई जाए और बहुत कुछ पता चलेगा। उस पर हम फिर से लेक्चर लेंगे। हालांकि रिसर्च में थोड़ा सा टाइम लगता है। अब इसके बारे में यह बोला जा रहा है it's among the best preserved specimens. Ice age के जितने जानवर अभी तक हमको मिले हैं, ये बेस्ट प्रिजर्व्ड स्पेसिमेन है जिसपे हम रिसर्च कर सकते हैं, क्योंकि सॉफ्ट टिश्यूज स्टिल इंटैक्ट। अभी तक इसके सॉफ्ट टिश्यूज, आपको देख के लग रहा है, आपको लग ही नहीं रहा होगा ये करोड़ों साल पुराना है, ये तो अभी का ही लग रहा है।
तो इसीलिए it is one of the best. Intestine, thick hair, fat सब इंटैक्ट है। इनफैक्ट इसका हॉर्न भी was found next to it. तो इससे तो हमको बहुत कुछ पता चल सकता है। अब आपको पता ही है, अरे ice age, अच्छा सुनो, सबसे पहले ice age के बारे में तो जान लो। आपको पता ही है कि 12.5 अरब साल पहले 12.5 billion years ago big bang हुआ और उसके बाद टाइम बना, फिर एटम्स बने, वो टाइम स्केल पूरा है। हमारी धरती लगभग 4.5 अरब साल पुरानी है। इस बीच क्या हुआ कि जब बिग बैंग हुआ, सिंगुलैरिटी से बहुत बड़ा धमाका हुआ। ये one of the most accepted theory है। आइंस्टीन की रिलेटिविटी इक्वेशन से हम पीछे गए और हमने ये सब कैलकुलेट किया है कि ये हुआ होगा, बिग बैंग हुआ होगा। तो यूनिवर्स हमारा अभी भी एक्सपैंड ही कर रहा, बढ़ता जा रहा है, और फिर अभी करोड़ों अरबों साल बाद बिग क्रंच भी होगा। तो हमारी धरती 450 साल पुरानी है, अरे 450 साल बोल रहा हूं, 4.5 अरब साल पुरानी है। 450 करोड़, 1 अरब इक्वल टू 100 करोड़, 1 बिलियन इक्वल टू 100 करोड़। भैया ये सब क्लियर रखना, मिलियन बिलियन बड़े इंपॉर्टेंट रहते हैं, समझने में आसानी होगी। तो बहुत सारे ice age आए। जब बिग बैंग हुआ तो टेम्परेचर बहुत ज्यादा था और उसके बाद सब कुछ ठंडा हुआ, रिडक्शन इन टेम्परेचर। और ice age अभी तक टोटल 5 ice age आ चुके हैं जो 2.5 अरब साल पहले शुरू हुए थे। सबसे पुराना है आपका ह्यूरेनियन, फिर आता है आपका क्रायोजीनियन, फिर आता है आपका एंडियन, फिर आता है, अरे यार माइक थोड़ा सा एडजस्ट कर लेता हूं, <laughs> ठीक है, फिर आता है आपका लेट पैलियोजोइक, ऐसी स्पेलिंग थोड़ा सा प्रोनाउंसिएशन गड़बड़ हो सकता है। और अभी हम क्वाटरनरी ice age में, यानी कि अभी भी ice age चल ही रहा है। हमारा जो एजेस हैं अर्थ की, वो ग्रीन हाउस और ice age के बीच में वेरी करती हैं। पहले सब कुछ गर्म था, ग्रीन हाउस, हार्मफुल गैसेस निकली और फिर सब ठंडा हुआ। तो अभी भी हम ice age में ही हैं एक तरीके से, लेकिन अभी का ice age बहुत ही नॉर्मल है। अभी हम इन सबको ग्लेशियल पीरियड्स भी बोला जाता है। अभी भी आपको आर्कटिक में और हिमालय में बड़े बड़े ग्लेशियर्स मिल जाएंगे। तो ये सबसे बेस्ट है। अब यूरेनियन सबसे पुराना है, 2.5 बिलियन ईयर्स एगो, यानी कि 2.5 अरब साल। तो ice age में ये राइनो जो है वो मिला था। अब अभी बहुत सारी डिस्कवरीज हुई हैं मैमथ्स की, आपको पता ही है पहले के जमाने में ना जो पुराना सब कुछ बड़ा होता था, हाथी इतना बड़ा, शेर। हाँ, आपने ice age मूवी देखी होगी, देखिए कि अभी नहीं देखी तो अभी जाके देखो, गजब की मूवी है वो। उसमें एक शेर, एक हाथी और एक वो तीसरे, उसको पता नहीं उसको कहते क्या है, ठीक है, वो तीनों बहुत ही बेस्ट फ्रेंड्स होते हैं और उसका नाम सिड होता है। क्या बात है, वाह, सिड, मुझे भी सब सिड बुलाते हैं। तो बहुत कमाल की मूवी है, उसके 4 या 5 पार्ट्स आए हैं, तो जरूर देखिएगा ice age. तो ice age मतलब सब बहुत बड़े बड़े होते थे। मैमथ्स, डिस्कवरी ऑफ मैमथ्स, जैसे वुली राइनोज हो गया, ice age फाउल हो गया, केव लॉयन कप्स हो गया, इन सब की डिस्कवरी हो रही। क्यों?
परमाफ्रॉस्ट जो है वो मेल्ट कर रहा है। जैसे जैसे ग्लेशियर्स मेल्ट करेंगे, ग्लेशियर्स पिघलेंगे, देखो एनिमल्स मर गए, वो वहीं खत्म, दफन हो गए वो बर्फ में, ग्लेशियर्स में। अब जब वो पिघलेंगे तब हमको पता चलेगा ना। अब इसी ये woolly rhino जो है, इसके स्पेसिमेन क्यों, मतलब जो इसके टिश्यूज है वो क्यों इंटैक्ट हैं? ठंड की वजह से। मैंने बताया ना कि अगर कोई चीज आप ना चाहते नहीं सड़े तो आप उसको फ्रिज में रख दो, एक एक हफ्ते तक रखते रहो, वो नहीं खराब होगी, है कि नहीं? एटॉमिक लेवल पे सारी चीजें काम करती हैं। तो परमाफ्रॉस्ट क्या हुआ, मेल्ट हो रहा है across vast areas of Siberia because of global warming, और इसीलिए मेजर डिस्कवरीज हो रही है मैमथ्स की। तो याकूतिया 24, अच्छा एक चीज और सुन लो, परमाफ्रॉस्ट का मतलब समझ रहे हो ना? परमाफ्रॉस्ट वो एरिया होते हैं जो कंटिन्यूअसली 0 डिग्री सेल्सियस से कम, वहां पे टेम्परेचर 0 डिग्री सेल्सियस से कम ही रहता है। 2 साल से लगातार अगर 0 डिग्री सेल्सियस से कम रहेगा तो परमाफ्रॉस्ट उस एरिया को कहते हैं। वहां पे बर्फ जमी रहेगी, 0 डिग्री सेल्सियस पे बर्फ जम जाती है ना। तो अब यहां की जो बर्फ है वो पिघल रही है। तो याकूतिया 24 टीवी ने एक कोट किया, जो paleontologist हैं वैलेरी प्लोटनिकोव, उन्होंने with regional branch of Russian Academy of Sciences, उन्होंने बोला कि woolly rhino was likely 3 और 4 इयर्स ओल्ड, 3 से 4 साल का होगा जब ये मरा होगा। फिर प्लोटनिकोव ने यह बोला कि मे बी यंग राइनो डूब गया होगा, छोटा है ना, 3 से 4 साल छोटा ही होगा, बच्चा होगा वो, और डूब के इसकी मौत हो गई होगी। अब कब मिला ये, सबसे इंपॉर्टेंट तो ये है 20,000 से 50,000 साल पहले। ध्यान दीजिएगा, मैं आप ये मत समझिएगा कि 2.5 अरब साल पुराना है। 2.5 अरब साल पहले भले ही ice age शुरू हुआ हो, लेकिन मैंने बताया ना 5 ice age आ चुके हैं। उसकी टाइमलाइंस आप देख लीजिएगा, मुझे खुद भी नहीं याद है, लेकिन पांच ice age जो है वो आ चुके हैं। तो ये लेटेस्ट वाला है। तो 20,000 से 50,000 साल पहले ये जो राइनो है वो जिंदा रहा होगा और मर गया होगा। तो इसका जो कैरकास है, कैरकास मतलब क्या, dead body of an animal, तो इसका जो कैरकास है वो 20,000 से 50,000 साल पहले पुराना है। अब more precise dating will be possible जैसे ही हम इसको लैब में ले जाएंगे। रेडियो कार्बन स्टडी में बहुत जल्द दोस्तों रेडियो कार्बन, ये जो डेटिंग टेक्निक्स हैं कि हम कैसे पता लगाते हैं, इस पे एक गजब का लेक्चर लेके आऊंगा साइंटिफिकली, मतलब इसके पीछे की साइंस बताऊंगा कि कैसे साइंटिस्ट कैलकुलेट करते हैं। अक्सर लोगों को लगता होगा ना, क्यूरियोसिटी होती रही होगी कि यार आज हम यहां पे बैठे हुए हैं, हमारी साइंस इतनी डेवलप हो गई है कि हम लाखों लाखों साल पहले की चीजें बता रहे हैं। होता है ये, बहुत आसान है, तो वो मैं आपको बताऊंगा। तो रेडियो कार्बन स्टडीज जो हैं, क्योंकि अभी मैं बहुत सारे इस तरीके के लेक्चर्स ले रहा हूं paleontology पे, तो जैसे ही लैब में हम डिस्कवर करेंगे तो इसकी एग्जैक्ट ईयर हमको पता लग जाएगा कि कब का ये रहा होगा।
Carcass कहां पे मिला है? एबिस्क डिस्ट्रिक्ट में, वहां पे मिला है, ऑन the bank of, अरे बाप रे बहुत खतरनाक नाम है, आप खुद ही पढ़ लीजिएगा, इस नदी के किनारे, on in the Abisk district, close to the area where another young woolly rhino was recovered in 2014। 2014 में इसी का भाई, भाई मतलब सगा भाई नहीं होगा, लेकिन एकदम ऐसे ही woolly rhino डिस्कवर हुआ था। और इसका स्पेसिमेन कितना था? 34,000 साल पुराना। तो ये खबर थी दोस्तों। टेलीग्राम पे मैं आ गया हूं, 12,700 सब्सक्राइबर हैं, इसी चैनल को आप ज्वाइन करिएगा। खुश रहिए, पढ़ते रहिए। This is Siddhant Agnihotri signing off.